नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. धनु राशि के तीन हिस्से शायद आपकी सोच से भी परे, यानी आज हम धनु राशि के बारे में विस्तार से बतलाने वाले हैं। हर बारहवां व्यक्ति धनु राशि का होता है, ये तो हम जानते हैं, लेकिन धनु राशि में भी तीन हिस्से होते हैं, यानी तीन तरह के होते हैं धनु राशि वाले लोग। देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि, और धनु राशि पर किन किन नक्षत्रों का प्रभाव होता है और धनु राशि में जो आते हैं उनसे संबंधित व्यक्तियों का जीवन कैसा होता है, आज हम ये आपको विस्तार से बतलाएंगे। तो देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि जो अग्नि तत्व की राशि है, और धनु राशि वाले द्विस्वभाव वाले होते हैं, क्योंकि द्विस्वभाव की राशि है, यानी इसका जो स्वभाव है वो दोहरा होता है। दोहरा मतलब एक साथ इनका दिमाग दो जगह चलता रहता है, और ये राशि देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि भी है। आप ऐसा समझ सकते हैं कि देवगुरु को बहुत ज़्यादा प्रिय भी है धनु राशि। धनु राशि के जो तीन हिस्से हैं, यानी धनु राशि वाले तीन तरह के होते हैं, जो तीन नक्षत्रों में बटे हुए हैं, और ये नक्षत्र हैं मूल नक्षत्र, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र। तीनों नक्षत्रों के धनु राशि के लोग अलग-अलग तरह के होते हैं, यानी सभी धनु वाले एक ही तरह के नहीं होते, अलग-अलग स्वभाव भी इनका होता है। बेसिकली तीन तरह के होते हैं धनु वाले। अगर आपकी राशि धनु है तो आप किसी ज्योतिषी से, किसी विद्वान से सलाह लेकर एक माणिक्य जरूर धारण करें। माणिक्य पहनने से आपको फायदा होगा, आपका भाग्य, आपकी किस्मत मजबूत होगी, प्रबल होगी और दुर्घटनाओं से बचे रहेंगे, वाद विवाद से आपकी रक्षा होगी, यानी चारों तरफ आपकी तरक्की भी होगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, हर लिहाज से बहुत अच्छा। तो चलिए अब हम आपको विस्तार से बतलाएं कि अगर आपकी राशि धनु है लेकिन आपका नक्षत्र मूल है तो धनु वाले कैसे होते हैं। जिनकी राशि धनु है लेकिन नक्षत्र मूल है, और ये संयोग बहुत अद्भुत होता है, क्योंकि मूल नक्षत्र का जो स्वामी है वो केतु है और मूल नक्षत्र गंडमूल नक्षत्र माना जाता है। यानी कि इस नक्षत्र में अगर किसी बच्चे का जन्म होता है तो मूल नक्षत्र की शांति कराई जाती है, जिसे हम सतैसा कहते हैं। आपको तो पता ही होगा।
इस नक्षत्र में धनु राशि बहुत ज़्यादा मजबूत और बहुत ज़्यादा ताकतवर होती है। मूल नक्षत्र के धनु राशि के लोग बड़े ही उग्र होते हैं, बड़ी उग्रता होती है इनके अंदर और अदम्य साहसी भी होते हैं। लेकिन अक्सर इन्हें सर्जरी से, ऑपरेशन से गुजरना पड़ता है। कभी-कभी इनके लिए दुर्घटनाओं के योग भी बन जाते हैं। अगर आपका नक्षत्र मूल है, आपकी राशि धनु है, तो आपको भगवान श्री गणेश की उपासना जरूर करनी चाहिए। ऐसा करने से सर्जरी, ऑपरेशन, दुर्घटनाओं से बचे रहेंगे और आपकी बुद्धि भी सही समय पर काम करेगी। आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो आप गणेश जी का दामन थामे रहें। संभव हो तो नियमित रूप से दुर्वा, एक प्रकार का घास होता है, उन्हें अर्पित करें और गणेश जी के मंत्रों का जप करें। कहीं निकलते हैं घर से तो उनको प्रणाम करके निकलें, जैसे मर्जी वैसे आराधना करें। अब हम बात करेंगे, अगर आपकी राशि धनु है लेकिन आपका नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा है तब क्या होता है, यानी पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र वाले धनु राशि के लोगों के बारे में अब हम जानेंगे। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र का जो मालिक हैं वो शुक्र होते हैं और धनु राशि के जो मालिक हैं वो देवगुरु बृहस्पति होते हैं। अब यहाँ पर बृहस्पति और शुक्र का संबंध बनता है और इस संबंध की वजह से धनु राशि के गुण थोड़े कमजोर हो जाते हैं, क्योंकि शुक्र तो दैत्याचार हैं और देवगुरु बृहस्पति जो देवों के गुरु हैं, तो ये अपने काम यानी वर्क के मामलों में भी काफ़ी लापरवाह हो जाते हैं। यानी पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र वाले जो होते हैं, ये जो काम भाव होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और काम यानी वर्क के मामले में थोड़े लापरवाह हो जाते हैं। कभी-कभी इनको डिप्रेशन भी हो जाता है और कभी-कभी फियर साइकोसिस भी हो जाता है। कभी-कभी चिंताएं भी लगती है होने और तनाव भी होने लगते हैं और ऐसा भी स्थिति दिखाई देता है कि एकदम से तनाव में आ गए, बहुत चिंतित हैं। अगर आपका नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा है, धनु राशि के हैं आप, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा आध्यात्मिक रहें, जितना संभव हो शिव जी की उपासना करें तो आपकी मुश्किलें हल हो जाएंगी और आप बहुत ही ज़्यादा परेशानी में नहीं पड़ेंगे और लापरवाही से बचे रहेंगे, तनाव भी नहीं होगा। तो नमः शिवाय का जितना ज़्यादा हो जप करें, जब भी मौका मिले शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित करते रहें।
फिर देखिए जीवन कितना आसान हो जाता है। अब बात करते हैं, अगर आपकी राशि धनु है लेकिन आपका नक्षत्र उत्तराषाढ़ा है तो इसका प्रभाव क्या होता है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का जो स्वामी है वो सूर्य है और धनु राशि का जो मालिक है वो देवगुरु बृहस्पति हैं। तो यहाँ पर सूर्य और बृहस्पति का संबंध बहुत शुभ होता है, बहुत अच्छा होता है। इसीलिए यहाँ पर धनु राशि की स्थिति बहुत अच्छी मानी जाती है। यानी जो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के धनु राशि के लोग होते हैं वो बहुत लकी होते हैं। इन पर साक्षात ईश्वर की विशेष कृपा भी होती है। समस्याएं तो जीवन में सबके आती है, लेकिन तमा-, तमाम समस्याओं के बावजूद ये अपनी मेहनत के दम पर जीवन में सफलता प्राप्त कर ही लेते हैं। ये लोग बहुत अच्छा उपदेशक भी होते हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत अच्छे बोलने वाले या फिर प्रशासनिक अधिकारी हो जाते हैं, ऐसा देखा गया है। अगर उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है तो एक तो आप अहंकार बिल्कुल मत कीजिएगा, वरना आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और अधिक से अधिक आप भगवान सूर्य की उपासना करें तो लाभ होगा। यानी आपको अहंकार से बचना है और सूर्य देव की उपासना करते रहना है, तभी आपको जीवन में सफलताएं आसानी से मिलती रहेगी। वैसे भी प्रभु की आपके ऊपर विशेष कृपा है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। अगर पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। चाहते हैं विस्तार से बनाएं तो उसके लिए कमेंट करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।